उनको जो भारतीय संस्कृति है, हिंदू संस्कृति है, उसको माने मानना होगा। अठारह में पूरा देश एक साथ अंग्रेजों के खिलाफ खड़ा नहीं हुआ। संविधान से ही देखिए लोकतंत्र निकला है। अठारह में पूरा देश एक साथ अंग्रेजों के खिलाफ खड़ा नहीं हुआ।
नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप LiveCities देख रहे हैं। लगातार एनआरसी और सीएए को लेकर बहुत सारी खबरें निकल के आती हैं, लेकिन आज हम विशेष चर्चा करने बैठे हैं। चर्चा में इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं राजद के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष शिवानंद तिवारी जी। अच्छा, ये जो एनआरसी है या सीएए है, इसका मूल, इसकी जो भावना है वो क्या है, इसका संविधान पर किस तरीके से असर पड़ रहा है?
देखिए, हमको ऐसा लगता है कि हम लोग जो है इसको Hindu-Muslim के नज़रिए से देख रहे हैं, इसलिए मुसलमान भी इसको सिर्फ उसी नज़रिए से देख रहे हैं।
जी।
मुसलमानों के अंदर गुस्सा है, उनको लग रहा है कि बिल्कुल माने हमको अलग थलग किया जा रहा है, और हिंदू समाज के लोग भी मोटा मोटी इसी ढंग से इसको देख रहे हैं। और सरकार ने भी बिल्कुल सुनियोजित ढंग से इसको Hindu-Muslim के रूप में ही वो बनाए रखना चाहती है। लेकिन हमको ऐसा लगता है कि ये इस नज़रिए से, Hindu-Muslim के नज़रिए से ही सिर्फ इसको देखना जो है गंभीर भूल होगी। ये असली सवाल ये है कि हमारा संविधान जो है खतरे में है, और संविधान से ही देखिए लोकतंत्र निकला है, या संविधान से ही हमारे देश को संचालित करने वाली, चला चलाने वाली जो संस्थाएं हैं, चाहे वो कोर्ट कचहरी हो, सुप्रीम कोर्ट हो, इलेक्शन कमीशन हो, या बाकी सारी संस्थाएं उसी से निकली हैं। संविधान खत्म मतलब लोकतंत्र खत्म, सारी संस्थाएं खत्म।
जी।
ये जो चुनौती है हमारे सामने, बहुत ही गंभीर चुनौती है, और हम उसको इसी नज़रिए से देख रहे हैं। क्यों हमको ऐसा लग रहा है? देखिए, जब से ये सरकार बनी है 2014 में, आप याद कीजिए कि 2014 में नरेंद्र मोदी जो अभियान चला रहे थे चुनाव का, उसमें उन्होंने क्या क्या कहा था? दो करोड़ नौजवानों को हम काम देंगे, किसानों के बारे में उन्होंने कहा था, हाँ, सबको साथ लेकर चलने की बात उन्होंने कही थी।
पंद्रह लाख रुपए भी कहते हैं।
सारी बातें खत्म हो गई। अब सिर्फ यही बातें इनकी सरकार बनी है तब से चल रहा है। आप देखिए कि शुरू से, चाहे घर वापसी हो, चाहे लव जिहाद हो, चाहे गौ रक्षा हो, चाहे तीन तलाक हो या 370 हो, और ये भी उसी क्रम में आप इसको देखिए, तो ये देश को चला नहीं पा रहे हैं। और इनका एजेंडा यही है अब देखिएगा कि हमारा संविधान का जो निर्माण हुआ है, इसके पीछे आज़ादी का संघर्ष है। और पहली दफ़ा आज़ादी का ये जो संघर्ष था जो महात्मा गांधी के नेतृत्व में हुआ, उसने देश को एक किया। इसके पहले जो सबसे बड़ा संघर्ष हुआ है आज़ादी का, वो अठारह सौ सत्तावन में हुआ है। अठारह सौ सत्तावन में पूरा देश एक साथ अंग्रेजों के खिलाफ खड़ा नहीं हुआ। दक्षिण भारत एकदम अछूता था, बल्कि अठारह सौ सत्तावन के गदर को दबाने के लिए सिख रेजिमेंट का अंग्रेजों ने इस्तेमाल किया। गांधी जी के नेतृत्व में, और गांधी जी ने को लगा कि हमको शांतिमय ढंग से ही हम अंग्रेजों को हटा सकते हैं और पूरे देश की ताकत जब तक नहीं लगेगी तब तक नहीं हटाया जा सकता है। अब देश जो है ऐसा बटा हुआ था, जाति के आधार पर बटा हुआ था, भाषा के आधार पर बटा हुआ था, धर्म के आधार पर बटा हुआ था, उस सबको एक साथ जोड़ना ये उस समय की चुनौती थी। और गांधी जी ने इस चुनौती को स्वीकार किया और उस संघर्ष के दरमियान उन्होंने देश की जनता से वादा किया कि आज़ाद भारत में सबको बराबरी के साथ, सम्मान के साथ जीने का हक मिलेगा। ये उन्होंने कहा। उसी समय कहा गया कि छुआछूत में क्या खिलाफत की गई। कहा, गांधी जी ने कहा कि सब लोग एक समान पैदा हुए हैं, सब लोग बराबर हैं, पहली दफा गरज करके उन्होंने कहा। उसी ढंग से अरे मैं, मैं, दूसरे धर्म को जो मानने वाले लोग हैं उनको भी आह्वान किया। और देखिएगा उन्होंने खिलाफत जो आंदोलन शुरू किया था, खिलाफत आंदोलन फेल हो गया, तनाव बढ़ा हुआ अलग बात है, लेकिन उसके पीछे भी मानसिकता ये थी, उनको लग रहा था कि ये दो बड़े समाज हैं, हिंदू और मुसलमान, उसको एक करने के लिए खिलाफत का भी आंदोलन चलाया। दक्षिण अफ्रीका में भी उन्होंने ये किया था। अब ये जो लोग हैं, क्या नाम है, हिंदुत्व वाले जो लोग हैं, ये आज़ादी के लड़ाई में कहीं थे नहीं। सावरकर साहब जेल गए थे, इसमें कहीं कोई संदेह नहीं। इंग्लैंड में उन्होंने प्रेरित करके एक अंग्रेज अफसर की हत्या करवा दी, उसमें वो गिरफ्तार हुए। गिरफ्तार होने के बाद वो जो है पानी के जहाज़ से कूद के मैंने निकले, दस दस कदम गए, पकड़ा गए, काला पानी की सजा हुई। काला पानी की सजा हुई, आजीवन सजा हुई, लंबी सजा हुई। काला पानी से निकलने के लिए उन्होंने कई चिट्ठियां लिखी अंग्रेजों को और कहा कि साहब आप हमको बाहर निकाल दीजिए, जो नौजवान हिंसा के रास्ते में हैं उनको हम उससे बाहर ले आएंगे और उनको बताएंगे कि नहीं साहब, इस साम्राज्य का के साथ सहकार करना चाहिए, सहयोग करना चाहिए।
उसी समय हिंदुत्व जो है, जो शब्द पैदा हुआ, सिद्धांत जो बना, उसके जनक जो है सावरकर साहब हैं। 1923 में उन्होंने हिंदुत्व शब्द का पहली दफा प्रयोग किया और उन्होंने एक सिद्धांत निकाला कि इस देश के असली नागरिक कौन है। तो उन्होंने कहा कि जिसकी मातृभूमि और पुण्यभूमि, पुण्यभूमि माने तीर्थ स्थान इस देश में है, वो असली नागरिक है, और जिसका पुण्यभूमि जो है इस देश के बाहर है वो असली नागरिक नहीं है। तो पुण्यभूमि किसका है बाहर भाई? मुसलमानों का और ईसाइयों का। मुसलमानों का मक्का है, ईसाइयों का जेरूसलम है। तो इनको कहा कि ये दो एक नंबर के नागरिक नहीं है। कहा कि जो एक नंबर के नागरिक नहीं है, जिसकी पुण्यभूमि देश के बाहर है, उनको जो भारतीय संस्कृति है, हिंदू संस्कृति है, उसको माने मानना होगा, और अगर वो नहीं मानते हैं तो इस देश में उनको दोयम दर्जे का नागरिक जो है माना जाएगा। अब देखिए, मोहम्मद अली जिन्ना जो है डरवा रहे थे जब उन्होंने अलग हुए तो शुरू में कांग्रेस में थे, बहुत ही सेकुलर नेता थे। गांधी जी के आगने, आ, आगमन के पहले, मतलब 1916 में मैंने कांग्रेस और मुस्लिम लीग में जो समझौता हुआ था, उस समय मैंने लोकमान्य तिलक जी जिंदा थे। वो तिलक जी और क्या नाम है मैंने मोहम्मद अली जिन्ना के प्रयास से ही ये समझौता हुआ था, बड़े नेता थे। गांधी जी के आने के बाद जो है धीरे धीरे गांधी जी राष्ट्रीय माने पटल पर छा गए, गांधी जी नेता हो गए, और उसमें जो है दोयम दर्जे का स्थिति हो गई उनकी लीग की। उनके मन में प्रतिक्रिया हुई, उन्होंने मुसलमानों का नेता बनने के लिए कहना शुरू किया कि आज़ाद भारत में जब लोकतंत्र आएगा तो तीन चौथाई हिंदू हैं, एक चौथाई जो है मुसलमान है, तो हिंदुओं का शासन जो है मुसलमानों पर होगा। और ये सावरकर साहब और हिंदुत्व वाले जो है, बाद में डॉक्टर हेडगेवार जो है सावरकर साहब से अलग, उन्होंने हिंदू महासभा से अलग राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ बनाया 1925 में। इन्होंने भी कहना शुरू किया कि जिनकी पुण्यभूमि बाहर है वो उनको जो जिनकी पुण्यभूमि हिंदुस्तान में है उनके साथ जो है उनकी संस्कृति को अपनाना होगा, नहीं अगर अपनाएंगे हिंदू संस्कृति को तो दो दर्जे के नागरिक होंगे। तो जिन्ना डरवा रहे थे मुसलमानों को हिंदुओं से, और ये जो है मुसलमानों को कह रहे थे कि नहीं साहब, अगर आप नहीं हमारी संस्कृति को अपनाइएगा तो आप दो दर्जे का नागरिक। एक ढंग से मदद किया उन्होंने। तो उसमें जो गांधी जी ने वादा किया था, तो भारतीय संविधान का जो निर्माण हुआ, उस निर्माण के पीछे कहानी यही है, देश को जोड़ने वाला ये संविधान रहा। आज़ादी के लड़ाई में जो देश में एकजुटता कायम हुई, उस एकजुटता को कायम रखने के लिए ये संविधान जो है बना है। अब ये चूंकि आज़ादी के लड़ाई में कभी नहीं रहे हैं, इसलिए संविधान की चिंता इनको नहीं है।
अच्छा, जो कानून नया बनाया गया है, आपको लगता है कि इसको लेकर किस तरह का माहौल पैदा किया जा रहा है समाज में लगातार?
वो जानबूझ करके, वो जानबूझ करके देश से चल नहीं पा रहा है।
मुद्दों को छुपाने के लिए क्या?
मुद्दों को छुपाने के लिए जो रोजगार का मामला था, पंद्रह लाख रुपया देने का मामला था, ये किसानों का सवाल था, इन सब किसी में, में भी फिर माने ये सफल नहीं हो रहे हैं। देश में भयानक मंदी का दौर है, लोगों को के सामने भूख की चुनौती है, पेट भरने की चुनौती है, रोटी कमाने की चुनौती है, उसका समाधान जो है देश में हो नहीं रहा है। तो इनके सामने यही एक रास्ता है। और आप याद कीजिए, यानी अब तो खुल करके बात आ रही है, कई अखबारों ने इसको लिखा है कि जो बालाकोट हुआ उसका अभी तक तस्दीक नहीं हो सका है। पुलवामा की घटना हो गई ठीक चुनाव के पहले 2002 में, माने जैसे ये बने, क्या नाम है, नरेंद्र मोदी भी गुजरात के चीफ मिनिस्टर, और जब चुनाव जैसे आया, चुनाव के पहले जो है गोधरा हो गया। और यहाँ जो है चुनाव के पहले 2014 में वादा किया था सब फेल, ये लोग डरे हुए थे कि क्या हम जवाब देंगे, और उसी समय जो है इलेक्शन के पहले ये पुलवामा हो गया और उसके बाद बालाकोट हो गया, और बालाकोट हो गया, अब सबके सामने देश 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 आ गया। आप देखिए
राष्ट्रवाद का मुद्दा कहीं ना कहीं हावी पड़ गया।
वही हो गए। तो अब जो है अगर मान लीजिए इनका मकसद है, ये मानते नहीं है भारतीय संविधान को। आपको हम बताना चाहेंगे कि जब भारत का संविधान बन रहा था और संविधान सभा बनी थी, संविधान सभा तैयार हुई थी, पांच जन में इसके खिलाफ लिख लिखा जा रहा था कि ये भी अलग अलग देश से विदेशों से आयातित करके जो है ये संविधान जो है बनाया जा रहा है। हम ये पूछा कि भारतीय परंपरा इसमें कहाँ है, तो वो इनका मानना था कि वेद के बाद अगर सबसे पवित्र ग्रंथ है हिंदुओं का वो है मनुस्मृति, और मनुस्मृति जो है समाज का विधान जो है वो उसमें है, और उसी विधान में ये यकीन करते हैं। उस विधान में क्या लिखा है? उस विधान में जो हिंदू समाज में जो श्रेष्ठ है उसका जो है राज चलेगा, बाकी जो शूद्र दलित तो एकदम अछूत हैं, शूद्र जो है वो उसका काम सेवा करना होगा। हमको याद है ये उन्नीस सौ नब्बे के पहले, मंडल कमीशन लागू होने के पहले, जो जादव समाज है, हम देखते हैं कि जिसके नौजवान जो है आजकल बड़ा जोश में रहते हैं, हम सरकार बनाएंगे, हम ये करेंगे। इनको हमने देखा है कि ब्राह्मण राजपूत इनके टोले से गुजरता था तो एक खटोला पर बैठे नहीं रह सकते, उठ के सलाम करना पड़ता था। वोट डालने जाते थे तो थप्पड़ मार के भगा दिया जाता था अधिकांश जगह। वहीं अपर कास्ट के ही टोले मोहल्ले में स्कूल था, सरकारी भवन था, वहीं जाना पड़ता था। बैठे हुए हैं साहब किनारे, कहाँ जाता रहा, माने ये हालत थी। ये तो नब्बे का बाद बदलाव आया है। तो जो ये नौजवान है ये देख नहीं रहे हैं।
मंडल कमीशन जब लागू हुआ उसकी बात कर रहे हैं।
हाँ, संविधान से ही ये, चूंकि संविधान में हमने आपको बताया कि देश को जोड़ने के लिए कहा गया था कि सबको बराबर का अधिकार माना जाएगा।
चाहे उनकी कोई जात हो, उनका कोई धर्म हो, औरत हो, मर्द हो, दक्षिण के हो, उत्तर के हो, पूरब के हो, पश्चिम के हो, सबको बराबरी का अधिकार मिलेगा। उसी अधिकार का वही संविधान ने ये कहा था कि जो पिछड़ गए हैं हमारे लिए, उनको ऊपर उठाने के लिए कमीशन बनेगा और उनको जो भी सुझाव होगा कमीशन का वो दिया जाएगा। पहला कमीशन बना उन्नीस सौ तिरपन में, काका कालेलकर कमीशन। आज जो मंडल कमीशन है, मंडल कमीशन से कहीं ज़्यादा वो आगे था। अगर वो लागू हो गया रहता, उन्नीस सौ पचपन में उसका रिपोर्ट जो है सबमिट हो गया था, लागू हो गया, देश बदल जाता। ये आज जो दिखाई दे रहा है उसे देश बदल जाता। उसमें सत्तर परसेंट जो है, जो प्रोफेशनल मैंने एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है, इंजीनियरिंग कॉलेज है, मेडिकल, सत्तर परसेंट जो है पिछड़ी जातियों को देने की बात हुई थी। क्यों? इसलिए कि जो अपर कास्ट है वो शारीरिक श्रम को हेय के दृष्टिकोण से देखता है, और जो समाज शरीर से मेहनत को गंदा काम मानता है, छोटा काम मानता है, वो समाज कभी आगे नहीं बढ़ सकता है। तो ये लोग देखते थे उसी हिसाब से, और मैंने वो चाहते हैं कि साहब ये जो मंडल कमीशन आया, आज़ादी के बाद लोकतंत्र आया, वोट का राज आया, तो लालू यादव का फेमस डायलॉग है कि वोट का राज माने छोट का राज, ये प्रसिद्ध उनका डायलॉग है। तो ये जो छोट लोग बढ़ने लगे, तो ये जो बड़े लोग हैं, ये आंख मूंद करके आपको दिखाई दे रहा है कि साहब ये इनका नरेंद्र मोदी का हिंदुत्व का समर्थन कर रहे हैं।
तो कोई ऐसा ही लगा कि अभी एक बार फिर से समाज में बड़ और छोट की लड़ाई शुरू हो गई है।
लड़ाई अभी शुरू नहीं हुई है। जो हिंदू समाज है, जिसमें मैंने आपको यादव लोग भी हैं, आजकल दलित लोग भी अपने आप को हिंदू मानने लगे हैं, ये मुसलमानों के खिलाफ घृणा पैदा करके ये एकजुटता कायम की है। ये राजनीति की जो वोट बैंक की बात करते हैं, मैंने आरोप लगाते हैं ये हिंदुत्व वाले लोग, नरेंद्र मोदी, वोट बैंक की राजनीति हो रही है। वोट बैंक की असली राजनीति वही है। और इन लोगों ने जो सेकुलर लोग हैं, समाजवादी लोग हैं, इन लोगों ने जो राजनीति चलाई, उससे कट्टरवाद को, माने हिंदुत्व वालों को ताकत मिली है। गलत राजनीति चली है देश में, यह आत्मनिरीक्षण करने की जरूरत है। तो हमको ये लगता है कि ये अगर संविधान खत्म हुआ और इनका जो आदर्श संविधान है मनु वाला, वो समाज में लागू होगा, तो धीरे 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 जो पिछड़ी जातियां हैं और दलित समाज है वो चला जाएगा। हमारे देश की देखिए परंपरा है, अठारह सौ तिरानवे में विवेकानंद जी ने कहा था कि हम उस देश से आए हैं, शिका, शिकागो में जब विश्व मैंने धर्म सम्मेलन हुआ था, उस विश्व धर्म सम्मेलन में उन्होंने कहा है कि हम उस देश से आए हैं जिसने दुनिया को सहिष्णुता सिखाई। हम उस देश से आए हैं जहां दुनिया भर के सताए हुए लोग, धार्मिक प्रताड़ना के शिकार लोग हमारे यहाँ शरण लेते हैं, हमने उनको शरण दिया, हम उस देश से आए हैं। ये अठारह सौ तिरानवे में कहा था। आप देखिए हमारे यहाँ कबीर थे, उन्होंने क्या क्या किस ढंग से हमला किया है Hindu-Muslim समाज सब पर। अगर आज का जो माहौल है उसमें कबीर जिंदा बसते क्या?
उसमें विवेकानंद तो जूता खाते। ये लोग कहते, जब वो कहते हैं कि हम यहाँ सबके लिए जगह है, हम सबका छाती खोल करके स्वागत करते हैं, तो जूता खाते। ऐसे माहौल जो है देश में बना हुआ है। इसलिए ये समझना होगा हिंदू समाज में, और हिंदू समाज के उस तबके को समझना होगा जिसको संविधान ने प्रतिष्ठा दिया, संविधान ने ताकत दिया है, खास करके पिछड़ी जातियों को और दलितों को। आज देखिए क्या हो रहा है जोगी जी हैं शासन में, ये ये जो दलित का नेता है चंद्रशेखर, उसको पकड़ के जेल में बंद कर दिया, टॉर्चर किया। वहाँ जो है घोड़ा पर आप नहीं चढ़ सकते हैं, बारात जो है मुख्य रास्ते से नहीं जा सकती है दलितों की। हमने आपको बताया कि पिछड़ों की एक ज़माने में क्या हालत थी। धीरे धीरे उसी दिशा में पुराने स्थिति को लौटाने में ये नरेंद्र मोदी खुद पिछड़ी जाति के हैं, लेकिन ये किसका नेतृत्व मान रहे हैं? आरएसएस का नेतृत्व मान रहे हैं। रिपोर्ट देते हैं जाके आरएसएस को, को लोग। और आरएसएस क्या है? इसकी स्थापना जो है पांच ब्राह्मणों ने, चितपावन ब्राह्मणों ने इसको शुरू किया था। उसी एजेंडा के तहत वो आरएसएस जो है ये पूरा का पूरा जो है गाइड कर रहा है और पूरी भारतीय जनता पार्टी और हिंदुत्व वाले उसी दिशा में चल रहे हैं। अब देखिएगा कि एक एक नेता सिर्फ वही Hindu-Muslims के बीच में तनाव कैसे बने इसी को देख रहा है, चाहे गिरिराज हो या कोई हो। इसलिए हम तो मैंने अपील करते हैं सब लोगों से, फिर खास करके पिछड़ी जातियों से, दलित समाज के ये से, कि ये जो बदलाव है, परिवर्तन है, इसको Hindu-Muslims के नजरिए से मत देखिए, इसको संविधान को कैसे बचाएं। जिस संविधान ने आज हम जहां पहुंचे हैं, जो भी प्रतिष्ठा मिली है वो संविधान के वजह से मिली है। और संविधान खत्म मतलब धीरे धीरे पीछे पीछे के ज़माने में हम लौटेंगे, तो इसको बचाने के लिए लड़ाई के रूप में देखना चाहिए, ऐसी मेरी मान्यता है।
देखिए, क्या इनकी बातें थी वो हमने आप तक रखी है इस विशेष चर्चा में। आप लगातार हमसे जुड़े हुए थे, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।